अदियाए 11, हड, एक अलिफ, लाम, रा, ए ओ किताब है जिस दियां आयतां पकियां अटल कर रखियां हन, विस्थार नाल वर्नन कीतियां गईयां हन, बहुत ही डूंगी से आनपते जाननहार हस्ती वलों नाजिल होयां हन. दो तुसी अलाह तो छुट होर किसे दी इबादत ना करो, मैं, मुहम्मद तुहाडे ली उसे, हस्ती वलों ड्राउन लई ते खुश्खबरी देन आया हां. तिन अते एबी दसां कि तुसी अपने गुनाहांदी बक्षिश ली अपने रब्तों अर्दास करो, फेर उसे वल परताओ, ओ, अल्लाह तोहानू एक निश्चित समय लई जीवन समगरी देवेगा ते हर वद नेक, अमल करन वालेनू बदेरे बदला देवेगा जे तुसी रब तो मूँ मोर दे रहेता मैं तोहड़े बारे एक वड़े दिन, क्यामत दे अजाब तो डरदा हां। जो ओ गुपत रखदे हन अते जायर करदे हन ओ वी अल्लाह जाणदा है। बेशक कोता दिला दे पेत वी जाणदा है। साथ अलाह हो हियो है जिसने अकाशा ते तरतीनू छेहान दिन विच पैदा कीता आते, उस समय उसदा तखत पाणी, तेसी एक ता जो तोहानू परखे के तोहड़े विच्चो किडा चंगे काम करदा है। हे नभी, जे तुसी आखो के तुसी मरन मगरो मुर जीवत कीते जावोगे ता काफिर जरूर यहो जवाब देंगे के यह ता साफ जादूगरी है। आठ जे असी इहना काफिरां, तो अजाब नू एक विशेश मुद्दत तक लई टाल दईयेता हैं, काफिर्त जरूर आख दे के अजाब नू कहड़ी चीजने रोक्या होया है। सुनो जिस दिनो अजाब इहना कोल आवेगा फिर इहना तो टलेगा नहीं, जिस दाहे मखाल करया करदे सी उहियो इहना नू केर लवेगा। नू जे असी मनुख नू अपनी किसे नेमत तो निवास देहां फिर मगरो उस नेमत तो वांजया कर दईयेता हो, मनुख बहुत ही निराशते बहुत ही नाशुक्रा बन जान्दा है। एक सिफर जे असी, अल्लाह, उसनू बिप्ता देन मगरो अपनिया नियमतांदा स्वाद चखाऊंदे हां ता ओ आखन लगदा है के हुन मेरिया परेशानिया दूर हो गईयां। बेशक को, उस समें, शेखिया मारन लग जान्दा है ते कमंडवी करदा है। एक एक पर जेहडे लोग तीरज रखदे हन अते नेक कम करदे हन उना लेही बक्षिश है अते बहुत ही वड़ा बदलावी है। एक दो, हे मुहम्मद सस्सा, हो सकदा है के तुसी इस वहीदे कुझ पागनू जेहडी तुहडे वल नाजिल कीती गई है, वर्नन करन तो छड़ देओ, तुहड़ा दिल तंगी महिसूस कर रहा होवे, के ये काफिर आखंगे के तुहडे, ते कोई खजाना क्यों नहीं उतर गया जा इहना, मुहम्मद सस्सा मुस्कराउंदा चेरा, दे संग कोई फरिष्टा क्यों नहीं आया, हे नभी, सून लबो के तुसी ता केवल, अलाह दे अजाब तो, ग्राउन वाले हो, अलाह हर चीज़ दी निगरानी कर रहा है, एक तिन की ओ काफिर, आख दे हन के इसने ये कुरान आप ही काड लिया है, हे नभी, काफिरानू आख देो के फेर तुसी भी इहना वर्गियां दस आयता कड विखाओ, अते छुट अल्लाह तो, अपनी मदद लई, जिसनू बुला सकदे हो, बुलालवो, जे तुसी अपनी गल्विच सचे हो, एक चार फेर जे ओ काफिर तुहानू कोई जवाब ना देन ता जान लो के एक कुरान, अल्लाह दे ग्यान अनुसार ही उतारया ग्या है, अते अल्लाह तो छुट होर कोई इशट नहीं, हे लोको, की तुसी, ए सब जानन तो बाद, मुसल्मान बंदे हो, एक पंज जहडे लोकी संसारिक जीवन ते इस दी खूब सूर्ती चाउन दे हन असी उना दे करमा दा बदला इसे संसार विच ही दे छट दे हां अते उना दा हक नहीं मार्या जान दा एक छे हो ओ लोक हन जिना लई आखिर्त विच छुट अग तो होर कुझ भी नहीं, जो कुझ उनाने संसार विच कमाई कीती सी ओ सब बरबाद हो गई अते जो भी ओ अमल कर दे रहे ओ भी अजाई गए एक सत्त की पलाओ व्यक्ती कुरंदा इंकार कर सकदा है, जिहडा अपने रब वलो बक्षी होई दलील ते काइम होवे अते इस दे नाल अल्लाह वलो एक गवाह वजो कुरान वी होवे, जद के इस तो पहला मुसादी किताब तौरेत वी मारग दर्शन ते मेहरा दे रूप विच रही है, इहो ओ लोक हन जिहडे इस कुरान, ते इमान रख दे हन अते इहना सारे मनुखी तढ़यान विचो जो भी इस कुरान दा इंकारी होवेगा उस दा टिकाना अग है दश्मलविक है नभी सस्सा, तुसी किसे प्रकार दे शक, शुबहे विच नहीं पैना, एक क प्रान तोहडे पालनहार वलो हक, ते आदारित है पर वदेरे लोक नहीं मन दे एक आठकोस व्यक्ति तो वद के जालम कौन होवेगा जहडा अल्लाह, ते ही चूट जड़े ए सारे लोक अल्लाह दे हजूर पेश कीते जानगे अते, फृरिष्टे गवाही देनगे की ओ लोक हन जिननने अपने रब ते चूट जड़े सी सून लो, अल्लाह दी फिटकार जालमा लई है दश्मलव दो एक नौ जहने लोकानू अल्लाह दी राह तो रोक दे हन अते इस राह विच विंग वल लब दे हन एहो आखिरत दे इनकारी हन दो सिफरों लोक तरती उत्ते अल्लाह नू बेवस करन वाले नहीं सान अते नाहीं छुट अल्लाह तो उना दा कोई हिमायती सी उना लें दो गुणा अजाब होवेगा क्यों जो नाहीं हो हक सून सक्दे सी अते नाहीं उसनू बेखना चौन दे सी दो एक इहो लोक हन जिना ने अपने आपनू काटे विच पाया है अते ओ सब ओना तो गुआच गया जहड़ा ओना ने काड़ रख्या सी दो दो बेशक आखिरत विच काटे विच रहन वाले इहो लोक होनगे दो तिन बेशक जहड़े लोकी मान लियाएते पले कामवी कीते अते अपने पालन हार दे हजूर चुक देवी रहे उही ओ सवरगा विच जान वाले हन जित्थे ओ सदा लई रैंगे दो चार ए दो में तिरांदी मिसाल इंज है जिवे एक तिरांणा ते बोला होवे दूजा वेखन ते सुनन वाला होवे की ए दो में तिरांग को बराबर हो सकदे हन की तुसी फेर भी नसीहत प्रापत नहीं कर दे दो पंज बेशक कसी नूहनू उस दी कौमवल पैगंबर बनाके पेजया ते उसने किहा कि मैं तुहानू सपश्ट चितावनी दे रहा हां दो छे कि तुसी अल्लाह तो छुट्ट किसे होर दी इबादत ना करो मैं ता तुहाड़े ते दर्दनाग दिन पाव क्यामत दे अजाब आउन तो डर्दा हां दो साथ तुस नूह दी कौम दे वडेरिया ने कहा कि असी ता तैनू अपने वांग ही एक मनुख वेख दे हां ते एवी वेख दे हां कि केवल ओना लोका ने ही बिना सोचे समझे तेरी पैरवी कीती है जहड़े साधी कौम दे नीच दलित ते पैड़ी सोच वाले लोक हान असी ये वी वेख रहे हां कि तुहानू साड़े ते किसे तरांदी कोई वडे आई वी नहीं असी ता तुहानू चूठा समझ दे हां 288 नूर ने कहा कि है मेरी कौम वाले ओ मैंनू दसो के जे मैं अपने रबवलो किसे दलील ते होवा अते उसने मैंनू अपने वलो किसे मिहरतों पाव रसूल बना के निवाजया होवे फेरो मिहर तुहानू अन्यानू विखाई ना दिन्दी होवे ताकि असी तुहानू इसनू मननन लई मजबूर कर सकदे हां, जाद के तुसी इसनू पसंद नहीं कर दे। अपने कोलो परा करन वाला नहीं। बेशक कोना दी मिलनी अपने रबनाल होनी है पर मैं वेखदा हां कि तुसी अग्यानता तो कम ले रहे हो। तिन एक नूह ने कहा कि मैं तुहानू इनहीं कैनदा कि मेरे कोल अलला दे खजाने हन अते ना ना ही मैं गैब दा ग्यान रखदा हां, ना मैं एक एनदा हां कि मैं फृरिष्टा हां, ना ही मेरा ही कहना है कि जिनानू तोहडियां अख़्ा नीच समझ रहिया हन, उनानू अल्लाह कोई पलाई नहीं बक्षेगा। उना दे मन विच जो है उसनू अल्लाह चंगी तरह मेरी गिंटीवी जालमा विच होवेगी। तिन दो कौम ने आख्या के है नूह, तू साडे नाल चगड़ा कर लिया ते साडे नाल वदेरे चगड़ा कर चुक्या है। जेस अजाब तो सानू तू डरा रहा है ओ लैया, जे तू सच्चा है। तिन तिन नूह ने कहा कि बेशक अल्लाह ही ओ, अजाब तू हड़े ते लियावेगा, जे ओ चावे। फेर तूसी उसनू रोकवी नहीं सकदे। तिन चार तूहानू मेरिया नसीता कुझ भी लाब नहीं दे सकदियां पावे में तूहड़ी किन्नी ही पलाई चाहवा जदो के अल्लाह दी इच्छा तूहानू कुराहे पाउना दी होवे। उहियो तूहड़ा रब पालणहार है अते उस वल तूसी सार्याने परत के जाना है। तिन पंज की ओ काफिर आखदे हन केस कुरान नू उसने आप ही काड़ लिया है। हे नभी, जवाब दियो के जे मैंने अपने मन तो इसनू काड़ लिया है ता इस दा दोश मेरे, ते है ते मैं उना सारे अप्रादा तो बरिहां जो तूसी कर रहे हो। तिन छे नूह वल वही पेजी गई कि तेरी कौम विच्चो जहडे लोक पहला इमान लिया चोके हन उना तो छुट होर कोई इमान नहीं लियावेगा, सो तो उना दिया करतूतां ते दुखी ना हो। तिन सत्तू साधियां अक्खांदे सामने साधी वही अनुसार एक बेडी बनाते ओना जालमा दे संबंध विच्च साधे नाल कोई गल ना कर। बेशक ओना नू डोग दित्ता जावेगा। तिन आठ्ट जदो नूह बेडी बनाऊन लग गया ते ओना दी कौम दे आगू जदो उस नूह दे कोल दी लंग देताओ उस दा मखाल कर दे। नूह ने कहा कि जे आज तुसी साधा मखाल उडाउंदे हो बेशक एक दिन असीवी तुहाडे ते हस सांगे जिद्दा तुसी साधे ते आज हास रहे हो। तिन नो तुहाणू बहुत छेती ही पता चल जावेगा कि किस व्यक्ती ते अजेहा अजाब आवेगा जेहडाओनू संसार विच जलील कर देवेगा ते आखिर्त विच सदालेई सजा होवेगी। चार सिफर जदो साड़ा अजाब दा होकम आ गया ते तरती चो पाणी दा तंदूर उबलन लग प्या फेर असी नूहनू अख्या के इस बेडी विच हर प्रकार दे जानवरां दे जोडे पाव दो जानवर एक नर ते एक मदीन सवार कर ले ते अपने परिवार नू चार एक नूहने कहा कि सारे इमान वाले इस बेडी विच सवार हो जाओ इस दा चलना ते ठहरना अलाह दे हुकम नाल ही है थकीकत विच मेरा पालनहार वड़ा बखशनहार ते रैम फर्माउन वाला है चार दो बेडी ओना इमान वाले नू पहार वांग उच्चियां उच्चियां छलना विच लईन जा रही सी नूहने अपने पुत्तर नू पुकारया जहडा कि सब तो अलग खलग सी कि है पुत्तर साडे नाल तू भी सवार हो जा काफिरा नाल ना रहे चार तिन्नो पुत्तर बोलेया मैता हुने किसे पहार दी शरन ले लवागानो मैनू पाणी तो बचा लवेगा नूहने आख्या कि आज अल्लाह दे हुकम अजाब तो बचाउन वाला कोई नहीं केवल ओहियो बचणगे जिना ते अल्लाह दी महर होवेगी दश्मलविक उसे समय होना दोहा पे ओ पुत्तर विचाले एक छाला आगई ता ओ पुत्तर वी दूबन वालेया विच जार लेय चार चार आख्या के है तरती तू अपने पाणी नू निगल जाते है अकाश तू रुखसो उसे समय तरती विच पाणी समा गया ते ओना काफिरांदा निभेडा कर दिता गया ते बेडी जोदी नादी पहाडी ते जाटिकी अते आख दिता गया के जालम को मलेयी रब दी रहिमत तो दूरी है। तो मैं थो उस चीज़ दा सवाल ना कर जिसदा तोहानू ग्यान नहीं। मैं तेनू नसिहत करदा हां कि तू जाहलान विच नारलीन। चार सत नूह ने कहा कि है मेरे पालणहार। मैं तेरी शरन विच ओना हां इस गल्तों कि मैं तो हाथों चीज मंगा जिस्दा मैंनू उपका ही ग्यान नहीं। जे तू मैंनू नहीं बक्षेगा ते मेरे ते मेहरा नहीं करेगा ता मैं काटे विच रहन वाल्यां विच हो जावांगा। चार आठ जदो तूफान दा जोर जांदा रहा फेर आख्या ग्याके है नूह। वलो बड़ा ही करड़ा अजाब आवेगा। चार नो हे नभी ए सारियां गैब परोख दिया खबरा हन जिडियां सी तोहडे वल वही करदे हां। इहना खबरानू इस तो पहला नाहीं तुसी जान दे सी यते नाहीं तोहडी कौम मक्के वाले जान दे सी। सो तुसी इहना दे इंकार करन ते तीरज तो कम लवो। अंत पलाओना लोकादा ही है जहडे प्रहेजगार हन दश्मलविक। पंज सिफर असी आद कौम वल ओना दे पराहूद नू पेजया। उस हूद ने कहा के है मेरी कौम। तुसी अलाही दी इबादत करो। उस तो छुट तोहडा होर कोई इशट नहीं। तुसी ता निरा चूट करन वाले हो। पंज एक हे मेरी कौम। मैं तो हाथो इस्त सिख्या देन दा कोई बदला नहीं मंगदा मेरा बदलाता उस दे जिम्मे है जिसने मेनू पैदा कीता है की तुसी फेर वी अकल तो कम नहीं लेंदे। पंज दो अते कहा के हे मेरी कौम। तुसी अपने रब पालनहार तो अपने गुनाहान दी मुआफी मंगो अते उस दे हजूर तौबा करो अल्ला तोहाडे लई अकाश तो रहमता परे बदल पे जेगा अते तोहाडी वरत्मान शक्ती विच होर वदेरे वादा करेगा। सो तुसी अपरादी बढ़ के हाक तो मुँ ना मोडो। पांज तिन कौम ने जवाब विच कहा के हे हूद तू साड़े कोल आपने नभी होन दी कोई दलीलता लियाया नहीं असी केवल तेरे आखन ते आपने इशटाननू नहीं छड़न वाले अते नाहीं असी तेरे उत्ते इमान लियाउन वाले हां। पांज चार सगों असीता इहो समझ दे हां कि साड़े किसे इशटने तेरी अकल मार छड़ी है। पूद ने अख्या कि मैं ता अल्लाह नू गवाह बनाऊंदा हां ते तुसी भी गवाह रहो कि मैं ता छुट अल्लाह तो इहना सब इश्टान तो अबाजार हां जिनननू तुसी रब्दा सांजी बनाऊंदे हो। पंज पंज छुट अल्लाह तो तुसी सारे रल मिलके मैंनू हान पहुंचों दिया योज नामा बना लओ, फेर मैंनू उपका ही मोहलत ना दैयो पंज छे बेशक, मेरा परोसाता अल्लाह, ते ही है जेहडा मेरा वी ते तोहाड़ा सब दा पालनहार है तर्ती उत्ते चलन वाला कोई भी, पराणी अजेहा नहीं जिसनू उसने बोधी तो ना फड रख्या होवे निरसंदेह, मेरा पालनहार सिद्धी राह, ते है पंज सत हाँ जे तुसी हक तो मू मोडोगे ता मैं तोहानू उसनेहा दे चुके आहां जेहडा तोहाड़े वल देके मैनू पेज्या गया सी मेरा रब एक होर कॉमनू तोहाडा जानशीन बना देवेगा ते तुसी उस रब दा कुझ भी विगाड नहीं सकोगे वास्तव विच मेरा रब ही हर चीज दी निगरानी करदा है पंजाट जदो साड़ा अजाब आगयाता असा हूद ते उस दे इमान वाले आगयाकारी साथियानू अपनी खास मिहरा सदगे कुराहे पैंटो बचा लिया ते असी उन सब नू करड़े अजाब तो बचा लिया पंजनो अते वेखोई कौमे आदसी जिसने अपने रब दियां आयता हुकमा दा इनकार अते अल्लाह दे रसूला दीना फर्मानी कीती सी अते हरेक सरकश रब दे बागी ते सच्चाई नाल वैर रखन वाले दा कैना मन्या 6.09 दे पिछे इस संसार दी वी अते क्यामत दिहाडे दी वी लानत लगी रहेगी वेखो आद दी कौम ने अपने रब दा इनकार कीता सुनो फूद दी कौम आद उते लानत है 6.08 दी कौम वल ओना दे परा सालेह नू नभी बना के पेजया होना ने अपनी कौम नू आख्या के तुसी सारे अल्लाह दी इबादत करो उस तो छुट तोहड़ा होर कोई इशट नहीं उसे ने तोहानू तर्ती, मिट्टी, तो पैदा कीता आते उसे ने इस तर्ती उत्ते तोहानू वसाया है उसे तो ही अपने गुनाहान दी मौफी मंगो अते उसे वल पर अताओ बेशक मेरा रब दोहड़े नेड़े ही है ते दोआवानू कबूलन वाला है छे दो ओना कौमे समूद ने आख्या के है साले है इस तो पहला तू साधियां आसा दा केंदर सी की तू सानू ओना इश्टान दी इबादत तो रोकदा है जिना दी इबादत साधे प्योदादे करदे सन जिस चीज एक रब वाल तू सानू बुला रहा है सानू ता उस दे प्रती शंका है जो साधी दुबिदा दा कारण है 66 सालेह ने कहा कि है मेरी कौम वालेओ रता दसो ता सही जे मैं अपने रब वल किसे ठोस दलील ते होवा अते उसने मैनू विशेश मिहर पाव नबुवत बक्षी होवे फेर जे मैं उस दी ना फर्मानी कराता अल्लाह दे अजाब तो मैनू कौन बचावेगा तू सी ता मेर नुकसान विच वदा कर रहे हो 64 सालेह ने कहा कि है मेरी कौम वेखो वे उठनी तुहाडे लई अल्लाह दी निशानी वजो है सो तुसी इसनू रब्दी तर्ती ते चरण चुगण लई छट देओ तुसी इस नाल बुरे इरादे नाल रतावी छेल छाड़ ना करियो नहीं ता तोहानू छेती ही अजाब आनपेगा छे पंज पर ओनाने ओदियां टंगा वड़ सुटियां इसते सालेह ने चितावनी दित्ती की चंगा होन तुसी अपने अपने कराविच तिन तिन दिन हो रस्वस लओ तुहाडे ते अजाब आउन वाला है ए अजेहा वादा है जहड़ा चूठा सिद नहीं होवेगा छे छे जदो साड़ा होकम अजाब आग्याता फेर असी सालेह ते उस दे इमान लियाओन वाल्यानू अपनी मिहरा सद के अजाब तो बचा लिया ते उस क्यामत दिहाडे दे अजाब तो भी बचा लिया बेशक तेरा रब ही असल विच सरव शक्ती मानते जोरावर है छे सत ते जालमानू इक कडाकेदार तमाकेने नप लिया फेरताओं अपने कराविच उर्टे मू दिगे रहे गए छे आठ उस बस्ती विचेंज लगदा सी जिवे के वो उत्थे कदे वसे ही नहीं सी सावदान रहो के बेशक्त कौमे समूद ने अपने रब नाल कोफर कीता इहना समूदियां ते फिटकार है छे नौ निरसंदेह साड़े पेजे होए फरिश्ते इबराहीम कोल खुश्खबरी लेके आये ते आख्या के तोहड़े ते सलाम होवे उना इबराहीम ने वी जवाब विच सलाम के हाते बिना देरी कीते पुजा होया वच्छा उना लई लियाए साथ सिफर जदो वेख्या के ओना फरिश्तियां दे हाथो स्पोजन वल वद ही नहीं रहेता इबराहीम ओना नू अजनबी समझ के मन ही मन विच ओना तो पैपीत हो गया एवेक ओना फरिश्तियां ने कहा के साथोन ना डरो असीता लूद दी कौम वल कले गए हाँ साथ एक ओना इबराहीम दी पतनी बीबी सारा जहडी उत्थे ही खडी सी इबराहीम दी पैपीत हालत वेक के हसन लगईतां सी ओना फरिश्तियां राही उसनू इस हाक अते इस हाक मगरो याकूब नू नभी बनाउन दी खुश्खबरी सुनाई साथ दो इबराहीम दी पतनी सारा आखर लगई के हाई लोड़ा मेरे आुलाद के में होवेगी जदो के मैं बुड़ी हो गई हाँ ते मेरा पती भी बहुत बुद्दा है एता बहुत ही हैरानी दी गल है साथ तिन फरिष्टेया ने केहा की तो अल्लाह दे हुकम ते हैरान हो रही है हे इस करवालेो तो हडे ते अल्लाह दिया रहिमता ते उस दिया बरकता नाजिल होन बेशक अल्लाह ते अंत्शलागा योग ते उचिया शाना वाला है साथ चार जदोस इब्राहीम दा डर दूर हो गया ते उसनू खुश्खबरीवी मिल गई ता ओ साड़े नाल लूद दी कौम बारे चग्रन लग पया साथ पंज असल विच इब्राहीम बहुत ही सहिनशील ते कौमल हिर्दे वाला आते साड़े अल्लाह वल ही चुकन वाला व्यक्ति सी साथ शे फृरिष्टियाने आख्या के इब्राहीम तुसी ये विचार छट द्यो तोहड़े रब्दा हुकम अजाब देंदा आ गया है इहना कौमे लूद ते इक ना टलन वाला अजाब जरूर ही आउन वाला है साथ साथ जदो साड़े पेजे हुए फृरिषत लूद दे कोल पहुंचेता ओ लूद ओन दे आउन नाल बहुत ही दुखी होया अते दिलो तंग होया पाव कबराया अते आखन लगया के आज ता बहुत ही करड़ा दिन है साथ आठ उस दी कौम दे लोक महमाना नुवेख नस दे होय उस लूद कोल आए जहडे की पहला तो ही अशलीलता परे काम कर दे सन उस लूद ने कहा कि है मेरी कौम दे लोक को ए मेरी कौम दियां तियां हन इहना नाल निकाह कर लवो ए तुहाड़े लई अते अंत पवित्तर हन सो तुसी अल्लाह तो डरो अते मेरे महिमाना दे सामने मैनू जलील ना करो की तुहाड़े विच्चो एकवी पलाव्यक्ती नहीं सात नो कौम ने कहा कि तू ता चंगी तरा जानदा है कि तेरी कौम दियां तियां नाल सानू कोई सरोकार नहीं तू ता साड़ी असली इच्चा तो पली पांत जानू है आठ सिफर लूत ने कहा कि काश मैं तो हड़े नाल मुकाबला करंदी ताकत रखदा जा मेरा कोई जोरावर हिमायती हुन्दा आठ एक फृरिष्ट्याने आख्या के हे लूत असी तेरे पालन हार वल्लों पेजे होए हां ए लोग तो हड़े ते हत नहीं पासकदे तो अपने कर वाल्यानू लेके रात नू किसे विले निकल जा तो हड़े विच्चो कोई भी पिछे मुड के ना वेखे तेरी पतनी तो छुट सारे चले जाओ क्यों जो उसनू भी उहियो अजाब पहुंचन वाला है जहड़ा उना सार्यां जालमा नू पहुंचेगा बेशक इहन दा वादा अजाब देन दा सवेरे दा समा है की सवेर दा समा नेड़े नहीं आ लग गया एक अठ दो जदो साड़ा हुकम पाव अजाब आ ग्याता असा उस बस्तीनू उप्रो थले कर दित्ता आते ओना ते खिंगरां दा ताबर तोड मीह बरसाया अठ तिन हर पत्थर ते तेरे रब्दी निशानी लग्गी होई सी अते ओ बस्ती इहना जालमा तो पाव मके तो कुझ भी दूर नहीं सी आठ चार असी मदयन वालियाँ वलो उना देही एक पराश वैबनू कल्या उसने किहा के है मेरी कौम तुसी अल्लाह दी इबादत करो उस तो छुट तो हड़ा होर कोई इशट नहीं अते नाप तोल विच काट ना पाया करो आज मैं तोहानू बहुत खुशाल वेख रहा हां पर मैं उस दिन तो डरदा हां जदो तोहानू अजाब वाला दिन केरे विच ले लवेगा आठ पंज शुएब ने आख्या हे मेरे कौम तुसी नाप ते तोल इंसाफ नाल करया करो ते लोकानू ओना दिया चीजां कटा के ना देो ते तुसी इस तर्ती ते फसादी बढ़ के ना कूम्मो अठ छे जे तुसी सचे मोमिन होता अलाह वलो दित्ती होई जायस बच्चत नफा ही तोहाड़े लई वदिया है मैं पाव शुएब तोहाड़े उत्ते कोई पहरेदार नहीं हाँ आठ सत कौम ने जवाब दित्ता के है शुएब की तेरी नमाज तरम तैनू इहो सिखाउंदी है की असी अपने पेओ दाध्यान दे इश्टान नू छट दईये जा अपने मालान विचो ना करिये जो असी करना चाहिए बस तू ही ता एक नरम सुबाओ वाला ते समझदार वियक्ती है आठ आठ शुएब ने कहा के है मेरी कौम की जे मैं अपने रब वलो एक सपष्ट दलील ते होवा ते उसे नहीं मैंनू अपने वलो वदिया रोजी वी दित्ती होवे फेर मैं उस दी नाप फर्मानी किवे करा मैं एवी नहीं चाहुंदा कि मैं तोहड़ी विरोधता करा कि मैं उही कम आप करा जिस्तो मैं तोहानू रोगदा हाँ मैं छुट तोहड़े सुदार तो होर कुझ नहीं चाहुंदा ते इस दी योगता देना छुट अल्लाह दी मदद तो संभव नहीं उसे ते मेरा परोसा है अते उसे वल मैं चुकदा हाँ. 9. मेरी कौम वालेओ. मेरी विरोधता किते तोहानू उना अजाबांदा हकदार ना बना देवे जहडे कौमे, नूह, कौमे, हूद ते कौमे, सालेहनू पहुंचे सन ते कौमे, लूत दी बस्तीता तो हाथों बहुती दूर वी नहीं. 9. सिफर तुसी अपने रब तो मुआफी मंगोते उसे वल पर अताओ, बेशक मेरा रब अते अंत मेरा अते मुअब्बत करन वाला है. 9. कौम ने, कहा के हे शोयब, तेरियां बहुतियां गल्ला ता साड़ी समझ विच ही नहीं आउंदियां. असी ता तेनू अपने विचाले बहुत ही निर्बल व्यक्ति समझ दे हां. जे सानू तेरे कभीले दा ख्याल ना हुंदा ता असी तेनू पत्थरा नाल मार सुट द ते तू साड़े, ते किसे पक्खो भी पारू नहीं. 9. दो शोयब ने कहा के हे मेरे कौम दे वीरो. की तो हड़े लई मेरे कभीले दे लोक अलाह तो भी वद आदर वाले हन. तुसी उस रब नू उक का ही पिठ पिछे सुट दिता है. जो भी तुसी कर रहे हो उना सब नू मेरे रब ने अपने ग्यान दे केरे विच लिया होया 9. तिन अते आख्या के हे कौम वालेो. हून तुसी अपनी था ते पाविच्छा अनुसार कम कर दे रहो में वी अपना कम कर रहा हां. तुहानू छेती ही पता चल जावेगा के हींता परया अजाब किस ते अंदा है ते कौन चूठा है. तुसी भी अजाब नू उडीको अत 9. चार जदो साड़ा हुकम अजाब दा आया ता असी शोयबनू अते उसदे इमान वाले साथियानू अपनी विशेश मिहरा सदके नजात बक्षी अते जालमानू इक कड़कदार चंग्यार ने आनप्या जिस कारणू अपने कराविच मुद्दे मू डिगे पए रहे गए 9. पांजे इंज लगदा सी कि जिवे ओना कराविच कदे कोई वस्यार अस्या ही नहीं सी. मदयन वालियां ते भी फिटकार पई जिवे समूद ते फिटकार पई सी. 9. छे असी मूसानू अपनिया निशानिया ते रोशन दलीला देके फिरौन दे दरबार विच पेजया सी. 9. सत्थ फिरॉन ते उस दे दर्बारियां वल रोशन दलीला आयां फेर वी उना लोका ने फिरॉन दे हुकमा दी पैर्वी कीती जद के फिरॉन दा कोई भी हुकम सच्चाई ते आदारित नहीं सी 9. फिरॉन क्यामत देहाडे अपनी कौम दा आगू बनके अग्गे होवेगा फिर उना नू नरक विच सुट दिता जावेगा ओता बहुत ही पैडी था है जित्थे उना नू पहुंचाया जावेगा 9. उना लोकां तेता इस संसार विच वी फिटकार पैगई सी अते क्यामत देहाडे वी पवेगी किनना पैडा है ओ इनाम जिहडा उना नू दित्ता जावेगा 1. सिफर है नभी ए कुझ बरबाद होया बस्तिया दिया खबरा हन जो असी तोहानू सुना रहे हा इहना विच कुझ ता मौझूद हन अते कुझ मलियामेट हो चुक्किया हन 1. सिफर एक असी ओना बस्तिया ते कोई जुलम नहीं सी कीता सगो ओना ने अपने आप ते ही जुलम कीता सी अते ओना दे चूठे इश्टान ने ओनानू कोई लाब नहीं पहुंचाया जिनानू ओ अल्लाहनू छड़के मदद लई पुकार दे सन 1. सिफर दो हे नभी तेरे रब दी पकड़ अजेही है कि जदो किसे बस्तिदे जालमानू फर्दा है ता उस दी पकड़ बहुत ही दुखदाईते कररी हुंदी है दश्मलविक 1. सिफर तिन बेशक इस विचोना लोका लई सिख्यादायक निशानी है जहडे क्यामत दे अजाब तो डर दे हन ओ देहाडा क्यामत दा होवेगा जदो सारे लोक इकट कीते जानगे अते जदो सारे लोक रब्दे हजूर पेश कीते जानगे ओ क्यामद्धा देहाडा होवेगा 1.04 असी जहडी देरी कर रहे हां ओ एक मिथे समय लए है, पाव क्यामद्दा समा मिथ्या होया है एक सिफर पंज जदों ओ दिन आवेगा ता कोई भी व्यक्ति अल्लाह दी आगया तो बिना कोई गल नहीं कर सकेगा फेर इहना विच्छों ही कोई बेपाग होवेगा ते कोई पागावाला होवेगा एक सिफर छे जहडे बेपाग होणगे ओ नरक दी अग विच जानगे जित्थे ओ सदा रोन पिटन दी हालत विच ही रेंगे एक सिफर सात्तो उस नरक विच उदो तीक रेंगे जदो तीक अकाश्ते तर्ती रेंगे सिवाए इस्तो के तेरा रब कुझ होर चावे पाव नरक तो छुटकारा देना चावे तेरा रब जो भी चाहुंदा है करदा है एक सिफर आठ पर जहडे पागां वाले होनगे ओ सवरग विच होनगे जित्थे ओ सदा लई रेंगे जदो तक अकाश्ते तर्ती बाकी रेंगे पर हुंदा ओ है जो तेरे रब चाहुंदा है उस दियां बखश शांदा कोई अंत नहीं एक सिफर नौ सो हे नभी तुसी उना इश्टान संबंदी किसे संदेह विच ना रहो जिना दी ये लोक बंदगी कर रहे हन इहना लोका दी पूजा पाठता उसे तरह दी है जिस तरह पहला उना दे पेओ दादा पूजा कर दे सन बेशक असी अलाह ओनानू ओना दी सजान्दा हिस्सा पूरा दियांगे इस विच्चो कटोती नहीं कीती जावेगी एक एक सिफर बेशक असी मूसानू किताब तौरेत बखशी परंतू उस विच्च मत पेद कीते गए जेकर तेरे रब वलो पहला तो ही ये गल निश्चित ना कर दित्ती गई हुन्दीता ओना विच्चाले फैसला हो गया हुन्दा ए सच है कि ओ लोग को संबंदी शक विच हनते इसे कारणों दुविदा विच फसे होए हन एक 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 बेशक तेरा रब जरूर ही ओना दे अमला दा पूरा पूरा बदला देवेगा बेशक को काफिर जो भी कर रहे हनो अला ओना तो जानू है एक एक दो सो हे नभी जिवे तोहानू हुकम दित्ता गया है तुसी उस ते काइम रहो अते ओ लोग वी जहडे तोहडे वल पर अताय हन खबरदार हदो अग्गे ना वदना पाव वदी की नहीं करना अला तोहडिया सारिया हरकतानू बेख रहा है एक एक तिन हे नभी तुसी उना लोका वल ना चुको जिना ने जुलम कीता एक नहींता तोहानू भी नरक दी अग्चिंबर जावेगी अते छुट अला तोहडा होर कोई सहाई ना होवेगा ते नाहीं तोहडी मदद कीती जावेगी एक एक चार हे मुहम्मद ससा तुसी दिन दे दोवे सिर्या ते नमाज काइम रखो ते रात दिया कडिया विच भी नमाज पढ़ो बेशक नेकिया बुरायानू दूर कर दिन दिया हन। ए नसीहत अलाह दा जिकर सिम्रन करन वालिया लई है एक एक पांज हे नभी तुसी सबर तो कम लवो बेशक अलाह नेकिया करन वालियां दा अजर अजाई नहीं करदा एक एक छे तो हाथो पहला बीत चुकिया उम्ता विच अजेहे पले लोग क्यों नहीं होये जहरे लोकानू तरती ते फसाद फैलाउन तो रोक दे उन विच्चो बहुत ही कट लोक अजेहे सन जिनानू असी अजाब तो बचाया आते जिना लोकाने जुलम कीता ओ एश आराम वालियां चीजांदे पिछे लगे रहे ओ सारे अपरादी हन एक एक सत हे नभी तोहडा रब जेहा नहीं के ओ बस्तियानू अन हक का जुलमते अजाब नाल बरबाद करे जद के उत्थे दे वसनीक समाजदा सुदार करन वाले होन एक एक आठ जे तोहडा रब चाहुंदाता सारे ही लोकानू इक ही उम्मत समुदाय बना दिन्दा परो काफिर सदा मत पेद कर दे ही रेंगे एक एक नौ सिवाय ओना तो जिना अते तेरे रब्दी मिहर है इहना नू ता पैदा ही इसलिए कीता गया है के इहना दी अजमाईश होवे अते तोहडे रब्दी ए गल्वी पूरी होवेगी कि मैं नरकनू जिना ते मनुखा नाल परांगा एक दो सिफर हे नबी असी रसूला दे किस्या विच्चो तोहानू किसा सुनाओं दे हा जिस राही असी तोहडे दिलनू होसले विच रखिये इस किस्से राही तोहडे कोल हक आ गया है अते मोमिना ले नसीहत्ते याद रखन वालियां गल्ला हन एक दो एक हे नबी इमान ना लियाओन वालियानू आख देओ के तुसी अपनी था करम करो बेशक असीवी करम कर रहे हां एक दो दो तुसी वी रभी फैसलया दी उडीक करो बेशक असीवी उडीक कर दे हां एक दो तिन अकाश ते तर्तीदा गैब गुपत ग्यान अल्लाह ली ही विशेश है सारे मामले कम वी उसे वल परताय जान दे हन सो तुसी उसे दी इबादत करो ते उसे ते परोसा करो तुसी जेवी कर दे हो उस तो अल्लाह बेखबर नहीं कर दो है